हलो गेमर्ज, विलकम बैक टो ये निए वीडिवो तो गेमर्ज, इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि आप कैसे κlans battle में highest possible score कर सकतो? तो गेमर्ज, klans battle में दो टाईप्स के score count किया जा रहे हैं एक overall score मतलब आपकी पूरी clan member का score count किया जा रहे हैं और दूसरा आपका individual score भी count हो रहा है जिसके base पे मतलब आपको अपने country vision पे बहुत सारे rewards मिल रहा है तो gamers इस वीडियो में मैं आपको दोनों बताऊंगा कि आप कैसे अपना score highest रख सकते हो clan battle में और दूसरा आप कैसे अपने clan का overall score highest रख सकते हो जिससे कि आपका clan हर एक battle जीत जाए तो gamers अगर ये वीडियो आपको अच्छे लेगे तो इसे like कर देना और चैनल को subscribe करना मत भूलना subscribe कर लेना guys तो चलो gamers इस वीडियो को start करते हैं तो gamers सबसे पहले बात करते हैं कि अगर आपको अपना score highest रखना है clan में तो उसके लिए आपको क्या करना होगा तो यहाँ पर आप देख सकते हो आपको एक match में 3 mission मिलते हैं और ऐसे करके आपको 4 match complete करना है आपको कोई भी mission skip नहीं करना है आपको सभी mission complete करना है तभी आपका point सबसे ज़्यादा होगा तो यहाँ पर अगर आप 1 match का 3 mission complete कर ले तो आपको total 18 points मिलेंगे ऐसे करके अगर आप 4 match का mission complete कर लोगे तो आपको total 72 points मिलेंगे और यहाँ पर mission change होते रहते हैं मतलब daily mission change होते रहते हैं कल कुछ और mission था आज कुछ और mission है तो यहाँ पर आप देख सकतो एक तो classic match complete करना है दूसरा आपको clan member के साथ खेलना है और तीसरा आपको 15 season points gain करना है तो सबसे पहले आपको एक clan member चाहिए जिसके साथ आप match complete करोगे और तीसरा आपको 15 season points gain करना है तभी आपका यह 3 mission complete होगा और ऐसे करके आप अपना score highest रख सकतो अगर 4 match का 3 mission complete कर लेते हो तो और गैज आप यहाँ पर rewards भी देख सकतो यह आपके individual contribution points पर मिलेगा मतलब आपका जितना score होगा उसके base पे यह सारे rewards आपको collect करने का option मिल जाएगा और गैज अगर आप final reward देखो तो यहाँ पर देख सकतो तो यहाँ पर जो clan hashtag 1 पर आएगा मतलब दो clan के पीच में जब battle हो रहा है तो जो hashtag 1 आएगा उसको यह reward मिलेगा permanent parachute और जो hashtag second पायागा उसको temporary मतलब टाइम लिमिटेड यह पैराशूट का skin मिलेगा तो गैश्च कल जो battle हुआ था उसका result आप यहाँ पे देख सकते हो तो कल जो battle हुआ था उसमें हमारा clan hashtag 1 पे आया तो गैश्च अब बात करते हैं कि आप कैसे अपने clan का overall score high रख सकते हो जिससे कि आपका clan हर एक battle जीत जाए तो गैश्च सबसे पहले तो आपके clan में ज्यादा member होने चाहिए ज्यादा member हैंगे तभी उनके mission जो complete करेंगे उनका points overall score में count होगा और आपका clan का overall score high होगा और चार बंदे एक साथ मतलब चार clan के member एक साथ mission complete करोगे तो आपके चारो member का point overall point में count होगा तो ऐसे आपका overall point बहुत ज्यादा रहेगा तो आपका clan हर एक battle जीत जाएगा